Hello, NEET U G aspirants and future doctors. Welcome to NEET U G Guidance YouTube channel. NEET U G Guidance is the one-stop solution provider for all your queries related to NEET U G counseling procedure and admission process.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर जिसका नाम है NEET Guidance. जैसा कि सभी नीट क्वालिफाई बच्चों को पता चल चुका है कि आज से यानी उन्नीस जून दो हज़ार उन्नीस से चौबीस जून दो हज़ार उन्नीस तक ऑल इंडिया कोटा के रजिस्ट्रेशन काउंसलिंग के लिए स्टार्ट हो चुके हैं। एम सी सी ने अपनी वेबसाइट पे, जो कि है W W W dot M C C dot N I C dot in पर सीट मैट्रिक्स डाल दिया है। मेरे पास बहुत सारे बच्चों की क्वेरी आई थी कि मैम प्लीज़ बताइए इस बार कितनी सीट्स की बढ़ोतरी हुई है। तो इस बार टोटल सात हज़ार सीटों की बढ़ोतरी हुई है, जिसमें से कि आठ सौ नब्बे seat all India fifteen percent quota के लिए बढ़ोतरी की गई है। जैसे ही आप इनकी वेबसाइट में जाएंगे W W W dot M C C dot N I C dot in पे, तो वहाँ पर डाउनलोड में आपको सीट मैट्रिक्स लिखा हुआ नज़र आ जाएगा। जैसे ही आप इस डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपकी सारी की सारी सीट दिखाई दे दी जाएंगी, जो सभी कैटेगरी वाइज और कॉलेज वाइज हैं। तो चलिए इन सभी को एक एक करके अच्छे से डिस्क्राइब करते हैं। पहला आपका खुलेगा final seat matrix for E S I C B D S round one, यानी कि ये डेंटल के लिए ई एस I C का कोटा है, जो एम्प्लॉयज स्टेट के जो वार्ड्स होते हैं ना, यहाँ पर सिर्फ उन्हीं के लिए सीट रिजर्व होती है। फिर इसके बाद आएगा final seat matrix for Jamia B D S round one. फिर इसके बाद आप देखेंगे final seat matrix for A M U B D S round one. ये इनका अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का इंटरनल कोटा है, जो कि पंद्रह परसेंट कोटा होता है, यहाँ पर उन्हीं के लिए सीट रिजर्व होगी। फिर आप इसके बाद देखेंगे final seat matrix for deemed B D S round one. तो यहाँ पे डीम्ड से जुड़ी हुई एक खबर मैं आपको बताना चाहूँगी कि इस बार कोई भी सीट में बढ़ोतरी नहीं हुई, लेकिन हाँ यहाँ पे एक दो कॉलेज जो हैं वो नए खुले हैं, तो जितनी सीट्स इसमें होगी उन्हीं सीट की बढ़ोतरी इस बार हुई है। इसके बाद आप देखेंगे final seat matrix for all India quota B D S round one. फिर इसके बाद आपके पास खुलेगा final seat matrix for Delhi University M B B S round one. ये दिल्ली का इंटरनल कोटा है, जो कि वहाँ के डोमिसाइल बच्चे हैं, जो पचासी परसेंट यानी जो पिचासी परसेंट जो बच्चे हैं वहाँ के डोमिसाइल, ये सीट सिर्फ उनके लिए रिजर्व है। इसके बाद आप देखेंगे final seat matrix for E S I C M B B S round one. फिर इसके बाद आप देखेंगे final seat matrix for Aligarh Muslim University M B B S round one. यहाँ पर सिर्फ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का इंटरनल कोटा है। इसके बाद आप देखेंगे final seat matrix for deemed M B B S round one and then final seat matrix for all India quota M B B S round one. इसमें सारी की सारी सीटें पंद्रह परसेंट ऑल इंडिया कोटा की है, जिसमें सेंट्रल यूनिवर्सिटी जैसे कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी और दिल्ली यूनिवर्सिटी शामिल है। तो अब चलिए नज़र डालते हैं ऑल इंडिया कोटा की जो टोटल सीटें हैं वो कितनी हैं और कितनी कैटेगरी वाइज में डिवाइड करिए, सारी की सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी।
यहाँ पर टोटल गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज दो सौ चौंतीस यानी कि दो सौ चौंतीस हैं बिना एम्स और जिपमर के। हाँ जी, आपने बिल्कुल सही सुना, एक्सेप्ट एम्स एंड जिपमर। तो जैसा ही आप इस चार्ट में देख रहे होंगे कि मैंने कैसे इनको डिस्क्राइब किया है, जनरल के लिए, ओ बी सी के लिए, एस सी के लिए, एस टी के लिए और पी एच सीट्स के लिए। तो यहाँ पे जनरल वालों के लिए तीन हज़ार पाँच सौ सत्तावन यानी कि three thousand five hundred fifty seven seats हैं। ओ बी सी के लिए केवल इक्यानवे यानी कि केवल इक्यानवे सीट्स हैं। एस सी कैटेगरी के लिए सात सौ सात यानी कि सात सौ सात सीट्स हैं और एस टी कैटेगरी के लिए तीन सौ बावन यानी कि तीन सौ बावन सीट्स हैं। अगर हम बात करें फिजिकल हैंडीकैप स्टूडेंट्स के लिए तो यहाँ पे जनरल वालों के लिए एक सौ बहत्तर यानी कि एक सौ बहत्तर है। ओ बी सी फिजिकल हैंडीकैप की अगर बात करें तो यहाँ पर छः हैं। S C physical handicap student के बारे में बात करें तो बत्तीस हैं यानी कि बत्तीस, और एस टी कैटेगरी वालों के बारे में बात करें तो यहाँ पे पी एच स्टूडेंट के लिए केवल पंद्रह सीटें हैं। मेरी सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि जो जानकारी मैं आपको देने वाली हूँ उन कैटेगरी वाइज कि कहाँ कहाँ पर कितनी सीटें दी गई हैं, वो सारी की सारी बातें आप बहुत ध्यान से सुनिएगा और ध्यान से देखिएगा, क्योंकि बाद में बहुत सारे बच्चे हमें कमेंट्स करते हैं कि मैम इतने में कितनी कैटेगरी है, फिजिकल हैंडीकैप वालों के लिए कितना है। तो प्लीज़ मेरी उन सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि आप ये पूरा का पूरा वीडियो आप अंत तक देखें, आपको सभी जानकारी हमने डिटेल में बताई गई है। जनरल कैटेगरी वाले बच्चों के लिए बात यह है कि अगर वो ऑल इंडिया कोटा में पहले राउंड में क्लियर कर लेना चाहते हैं तो आपका रैंक पाँच हज़ार से नीचे होना चाहिए, क्योंकि एम्स और जिपमर को मिलाकर टोटल पंद्रह सौ सीटें हैं। तो ऑल टॉपर रैंकर जो एम्स और जिपमर में है वो NEET में भी टॉपर होंगे। ऐसे ही एस सी वालों के साथ भी होगा। एस सी वाले बच्चे अगर पहले राउंड में क्लियर होना चाहते हैं तो उनकी जो रैंक है वो आठ सौ से नीचे होनी चाहिए, और ऐसा ही एस टी वालों के साथ होगा। एस टी की जो रैंक है वो चार सौ से नीचे होनी चाहिए। यहाँ पर सबसे हैरानी करने वाली बात यह है कि ओ बी सी के लिए केवल इक्यानवे सीट है, यानी कि केवल इक्यानवे सीट्स हैं जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी में ऑल इंडिया कोटा के अंतर्गत आएंगी, जो पी एच स्टूडेंट यानी जो दिव्यांग अभ्यर्थी उनसे भी कम है। यहाँ पर एक और बात गौर करने वाली है जो दूसरी है, इस बार ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग में ई डब्ल्यू एस कोटा मान्य और शामिल नहीं होगा। जी सही, आप सभी बच्चों ने सही सुना, इस बार ई डब्ल्यू एस कोटा मान्य और शामिल नहीं होगा। ये बात हम ऑल इंडिया कोटा गवर्नमेंट के लिए बोल रहे थे, स्टेट कोटा का बारे में अभी हम आपको जानकारी नहीं दे सकते क्योंकि वहाँ से कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है। ये तो हम आपको बाद में ही बताएंगे, हम आपको आने वाले वीडियो में बता देंगे कि स्टेट गवर्नमेंट के लिए ई डब्ल्यू एस कोटा मिलेगा या नहीं। तो जैसा कि हम सीट के बारे में बात कर रहे थे, total government M B B S जो सीट्स हैं वो पंद्रह परसेंट ऑल इंडिया कोटा की वो है चार हज़ार नौ सौ पचास। अगर इसका तुलना किया जाए दो हज़ार अट्ठारह से तो दो हज़ार अट्ठारह में हमारे पास चार हज़ार चौंसठ यानी कि फोर थाउजेंड सिक्सटी फोर थी। तो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस साल दो हज़ार उन्नीस में आठ सौ छियासी यानी आठ सौ छियासी सीट्स बढ़ी हैं। अगर हम बात करें E S I C medical college के बारे में तो देखिए E S I C medical college total जो है वो नौ है यानी कि नाइन है। इसमें टोटल एम बी बी एस जो सीट्स हैं ई एस आई सी कोटा की वो तीन सौ अट्ठारह है।
दो दो हज़ार अट्ठारह में ये तीन सौ चौदह है, यानी कि दो हज़ार उन्नीस में केवल चार सीटों की बढ़ोतरी हुई है। अगर हम इनके टोटल पर ध्यान दिए तो ऑल इंडिया कोटा जो पंद्रह परसेंट की जो सीट्स हैं वो चार हज़ार नौ सौ पचास यानी कि four thousand nine hundred and fifty है और ई एस I C की तीन सौ अट्ठारह है, तो टोटल मिला के इसका पाँच हज़ार दो सौ सिक्सटी एट हो जाएगा। टोटल इसका पाँच हज़ार दो सौ अड़सठ यानी five thousand two hundred and sixty eight हो जाएगा। सभी बच्चों के लिए इस बार खुशखबरी है कि पहली बार इतनी सारी की सारी सीटें बढ़ी हैं, तो इस बार हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हो सकता है कि कट ऑफ डाउन जा सकता है, लेकिन कितना कट ऑफ डाउन गया है ये तो सत्ताईस जून की काउंसलिंग के बाद ही पता चलेगा। इसी के बाद हम स्टेट कोटा का कट ऑफ का अंदाज़ा भी लगा सकते हैं कि कितना कम जाएगी। तो चलिए एक बार फिर मैं आपको बता देती हूँ कि काउंसलिंग का जो रजिस्ट्रेशन है वो ऑल इंडिया कोटा के लिए वो स्टार्ट हो चुका है उन्नीस जून दो हज़ार उन्नीस से चौबीस जून दो हज़ार उन्नीस तक। आपको अगर इसके बारे में कोई भी अधिक जानकारी चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट में जाके लॉगिन कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है W W W dot NEET U G guidance dot com और आप हमें कॉल करके भी पूछ सकते हैं। हमारा टोल फ्री नंबर है one eight double zero three one three three nine eight nine. अगर किसी बच्चे को बी डी एस के बारे में जानकारी चाहिए तो वो हमारे आने वाले वीडियो का इंतज़ार करें। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल पे प्रेस कीजिए, ताकि जब हम आपके लिए जो इतनी इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो लाते हैं आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुंचता रहे।
NEET twenty nineteen All India Quota Counseling, All State Quota Counseling for Government, Private, Deemed, Central Universities, A F M C, E S I C, Medical and Dental Colleges. Latest updates regarding registration and online application process, notifications, last dates, counseling process, admission procedure, choice filling. Visit our website w w w dot neet u g guidance dot com and call our toll-free number one eight double zero three one double three nine eight nine.
If you want to know college-wise, category-wise detailed cutoff under All India Quota, State Quota, Management Quota and N R I Quota, visit our website w w w dot neet u g guidance dot com and call us to helpline number one eight zero zero three one three three nine eight nine. If you like this video and want to see more videos like this, don't forget to press the subscribe button and the like button given below. And do press the bell icon to get the notifications of the latest videos. Thank you.